नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है Vineeth Sagar. Species in news series चल रहा था, पार्ट थ्री वीडियो है दोस्तों। आज हम दस और स्पीशीज के बारे में इन डिटेल डिस्कस करेंगे। सबसे पहला ढोल। ढोल को एशियाटिक रेड डॉग भी बोलते हैं दोस्तों, इंडियन वाइल्ड डॉग भी बोलते हैं या फिर माउंटेन वुल्फ भी बोलते हैं। आप फोटो देख सकते हो। ये नेटिव है दोस्तों central south east Asia and south east Asia के लिए। इंडिया में सबसे ज़्यादा नंबर ऑफ ढोल्स है दोस्तों और की पॉपुलेशंस आपको देखने को मिलेगा Western Ghats, central India and north east India में। कंजर्वेशन स्टेटस देखिए, International Union of Conservation of Nature का रेड लिस्ट में एंडेंजर्ड है, साइट्स का अपेंडिक्स टू में है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 का भी शेड्यूल टू में है। अब दोस्तों और एक इंपॉर्टेंट बात यह है, ये जो ढोल है विसिल साउंड प्रोड्यूस करता है। आप यूट्यूब में सर्च मार के देखिए ढोल एनिमल के बारे में, तो आपको कई सारे वीडियोस मिल जाएगा जहां पे ये विसिल साउंड प्रोड्यूस करते हैं। अगला है बारासिंखा। बारासिंखा को स्वाम डियर भी बोलते हैं दोस्तों। स्वाम का मतलब क्या है? वेटलैंड्स। ये वेटलैंड्स में अक्सर दिखता है, इसलिए इन्हें स्वाम डियर बोलते हैं। वैसे बारासिंखा का मतलब क्या है? इनके जो सींग है ना दोस्तों, एंटलेट्स, ये बारह है। इंडियन सबकॉन्टिनेंट में इनके थ्री सब स्पीशीज है। एक है वेस्टर्न स्वाम डियर, ये नेपाल में दिखते हैं। फिर है सथेन स्वाम डियर या फिर हार्ड ग्राउंड बारासिंखा, ये सेंट्रल एंड नॉर्थ इंडिया में दिखते हैं। और एक है ईस्टर्न स्वाम डियर, ये आपको आसाम में काजीरंगा नेशनल पार्क में, उत्तर प्रदेश में दुधवा नेशनल पार्क में दिखेगा। कंजर्वेशन स्टेटस देखिए, आईयूसीएन का रेड लिस्ट में वल्नरेबल है, साइट्स का appendix one, wild life protection act 1972 का शेड्यूल वन, और बारासिंखा मध्य प्रदेश का स्टेट एनिमल भी है। अगला है दोस्तों बंगाल फ्लोरिकन। बंगाल फ्लोरिकन एक रेयर बस्टार्ड स्पीशीज है। आप ग्रेट इंडियन बस्टार्ड के बारे में सुना होगा, वही स्पीशीज से ये भी बिलोंग करते हैं। And it is very well known for its mating dance. This is very important. आपसे ऐसा सवाल पूछ सकता है, ऐसा कौन सा बर्ड स्पीशीज है जो मेटिंग डांस करते हैं। क्या होते हैं दोस्तों mating dance? Basically Bengal floricans में जो मेल है ना दोस्तों, वो फीमेल्स को अट्रैक्ट करने के लिए एक परफॉर्मेंस करता है। बेसिकली ऐसा लगेगा कि वो डांस कर रहा है। आप यूट्यूब में वीडियो सर्च कर सकते हो बंगाल फ्लोरिकन मेटिंग डांस करके, आपको पता चलेगा ये किस तरह का डिस्प्ले करते हैं फीमेल्स को अट्रैक्ट करने के लिए। So this is very important, ध्यान दीजिएगा। नाउ इनके हैबिटेट क्या है? ग्रासलैंड्स है, occasionally interspersed with scrub lands. तो स्क्रब लैंड्स, ग्रासलैंड्स, ये सब बंगाल फ्लोरिकन का हैबिटेट है दोस्तों। डिस्ट्रीब्यूशन देखिए, native to only three countries in the world, Cambodia, India and Nepal. तीनों एशियन कंट्रीज हैं। इंडिया में तीन स्टेट्स में it can be seen, Uttar Pradesh, Assam and Arunachal Pradesh. अब इनके ऊपर थ्रेट क्या है दोस्तों? एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज़ के लिए आजकल इनके हैबिटेट को कन्वर्ट किया जा रहा है, ठीक है। तो ये मेजर थ्रेट है। कंजर्वेशन स्टेटस है आईयूसीएन में critically endangered. Wild life protection act 1972 schedule one, CITES का अपेंडिक्स वन।
अगला है greater adjutant storks. Greater adjutant दुनिया का मोस्ट थ्रेटेंड स्टॉक स्पीशीज है दोस्तों। बिहार के भागलपुर डिस्ट्रिक्ट में कड़वा दयारा फ्लड प्लेन्स इनका third most popular breeding centre है after Assam and Cambodia. Historically देखा जाएगा तो दोस्तों ग्रेटर एडजटेंट इंडिया में और साउथ ईस्ट एशिया में दिखते थे, पर आजकल केवल आसाम एंड कंबोडिया में है और थोड़ा बहुत बिहार के भागलपुर डिस्ट्रिक्ट में कड़वा दयारा फ्लड प्लेन्स में। कंजर्वेशन स्टेटस देखिए, आईयूसीएन रेड लिस्ट में एंडेंजर्ड है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में शेड्यूल 4 में आता है। वैसे Bihar government greater adjutant storks के कंजर्वेशन के लिए काफ़ी कुछ किया जा रहा है दोस्तों। लोकली इसे गरुड़ा भी बोलते हैं, ध्यान दीजिएगा। अगला है pink headed duck. As the name indicates, pink headed duck males have a deep pink head. Photo में आप देख सकते हैं दोस्तों, इनका जो हेड है वो डीप पिंक कलर्ड है। इनकी हैबिटेट देखिए, still water pools, marshes and swamps in lowland forest, tall grasslands. Distribution देखिए इंडिया, बांग्लादेश एंड म्यांमार में सबसे ज़्यादा आपको देखने को मिलेगा नॉर्थ ईस्ट इंडिया में। इनके ऊपर थ्रेट्स क्या क्या है, आजकल वेटलैंड्स का डिग्रेडेशन हो रहा है, इनके हैबिटेट का लॉस हो रहा है और इनके हंटिंग भी होता है दोस्तों। कंजर्वेशन स्टेटस आईयूसीएन रेड लिस्ट में क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, मतलब इनके पॉपुलेशन काफ़ी डिक्लाइन हो रहा है। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 में शेड्यूल 1 है, साइट्स का अपेंडिक्स 1 में है। अगला है Siberian crane. As the name indicates ये साइबेरिया से बिलोंग करते हैं। Siberia northern part of Russia है दोस्तों। Siberian crane large strikingly majestic migratory bird है दोस्तों, ये माइग्रेट करता है और साइबेरिया से इंडियन सबकॉन्टिनेंट तक ये पहुंचता है। इंडियन सबकॉन्टिनेंट के बाद भी साउथ की तरफ ये माइग्रेट करता है। And they are known to arrive in winter at Keoladeo national park Rajasthan. तो राजस्थान में केवलादेव नेशनल पार्क में आता है। हैबिटेट वेटलैंड एरिया से ऑब्वियसली। डिस्ट्रीब्यूशन राजस्थान में केवलादेव नेशनल पार्क है। इनके ऊपर थ्रेट्स क्या क्या है दोस्तों, आजकल पेस्टिसाइड पोल्यूशन होता है दोस्तों। फार्मर्स जो ज़्यादा ही पेस्टिसाइड्स यूज़ करते हैं ना, उस वजह से साइबेरियन क्रेन के ऊपर भी थ्रेट है, इनका काफ़ी डेथ रिपोर्ट हुआ था। वेटलैंड ड्रेनेज हो रहा है आजकल, मतलब वेटलैंड में से जो पानी है वो ड्रेन हो रहा है, इस वजह से वेटलैंड्स में फिश की अवेलेबिलिटी कम हो जाता है, तो वो एक प्रॉब्लम है। और इनके जो प्राइम हैबिटेट है इसे एग्रीकल्चर फील्ड्स में कन्वर्ट किया जाता है आजकल, और टू सम एक्सटेंट इनका हंटिंग भी होता है, ठीक है। And it is also protected under convention on migratory species. Convention on migratory species के बारे में भी हमने एक वीडियो बनाया था, तो इसमें भी इसे प्रोटेक्ट किया हुआ है। Conservation status IUCN red list में क्रिटिकली एंडेंजर्ड है। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 में शेड्यूल 1 है, साइट्स में अपेंडिक्स 1 है। अगला है फायर कोरल्स। फायर कोरल्स या Millepora are a genus of colonial marine organisms. क्या होता है कॉलोनियल मरीन ऑर्गेनिजम्स?
मतलब ये कॉलोनी में रहते हैं, हमेशा आपको ग्रुप्स में देखने को मिलेगा और ये कोरल नहीं है। इनके फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स कोरल से मिलता है, फिर भी ये कोरल नहीं है, ध्यान दीजिएगा। इनकी डिस्ट्रीब्यूशन देखिए, Indonesia, Gulf of Chiriqui, Panama, Pacific province. और पहले ये Australia, India, Indonesia, Malaysia, Panama, Singapore, Thailand में भी होता था, पर आजकल उधर से पॉसिबली एक्सटिंक्ट हो चुका है। इसलिए ही आईयूसीएन का रेड लिस्ट स्टेटस में ये क्रिटिकली एंडेंजर्ड है। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में शेड्यूल 1 में है, साइट्स का अपेंडिक्स 2 में है। अब इसके ऊपर मेजर थ्रेट क्या है दोस्तों, इसे कलेक्ट किया जाता है फॉर डेकोरेशन एंड ज्वेलरी, तो इसलिए फायर कोरल्स का इलीगल ट्रेडिंग भी होता है दोस्तों। ज्वेलरी एंड डेकोरेशन के लिए इसे यूज किया जाता है। और ग्लोबल वार्मिंग की वजह से आजकल जो ब्लीचिंग वगैरह होता है, कोरल ब्लीचिंग तो आपने सुना ही होगा, ये भी इसके ऊपर एक थ्रेट है। अगला है white flies. White flies are tiny sap sucking insects. क्या होते हैं दोस्तों सैप? देखिए आपने शायद ध्यान दिया होगा, प्लांट से, बड़े-बड़े ट्रीज से एक लिक्विड निकलता है, उसे सैप बोलते हैं। और यही सैप पीने के लिए व्हाइट फ्लाइज पहुँच जाता है और ये वार्म वेदर में बहुत रैपिडली डेवलप भी होता है। अब देखिए नाम पे फ्लाइज है, फ्लाई मतलब क्या होता है, जो मक्खी कैटेगरी का है उसे आप फ्लाई बोल सकते हो, पर ये फ्लाई नहीं है दोस्तों, they are basically insects. But देखिए इनका विंग्स भी है और ये फ्लाई भी कर सकता है। और व्हाइट फ्लाइज का जो माउथ पार्ट्स है ना दोस्तों, ये नीडल जैसा है और ये नीडल जैसा माउथ पार्ट से ये सांप को सकिंग करता है। फ्रॉम द फ्लोएम, फ्लोएम मतलब क्या होता है, the food conducting tissues in plant stems and leaves. Plant stems and leaves में जो फूड कंडक्टिंग टिश्यूज है उसमें से ये सांप को सक करता है, ठीक है। Now honeydew left on its own can cause fungal diseases. अब देखिए प्रॉब्लम यह है दोस्तों, ये जो व्हाइट फ्लाई से एक लिक्विड निकलता है, आप हनी ड्यू बोल सकते हो, और इससे फंगल डिसीजेस हो सकता है। एंड व्हाइट फ्लाइज आने से जो पत्ते हैं वो येलो कलर में टर्न होता है, ड्राई अपीयर होता है और कभी-कभी नीचे गिर भी जाता है। तो देखिए प्लांट ग्रोथ के लिए व्हाइट फ्लाइज बिल्कुल अच्छा नहीं है। अब ये न्यूज़ में क्यों आया था, एक रीसेंट स्टडी हुआ था दोस्तों, उसमें से ये पता चला invasive white flies in India are causing direct and indirect yield losses in agriculture. तो व्हाइट फ्लाइज की वजह से हमारे देश में एग्रीकल्चर में यील्ड लॉसेस हो रहा है करके एक स्टडी हुआ था, इसलिए न्यूज में आया था। अगला है black soft shell turtle. Black soft shell turtle एक species of fresh water turtle है, ठीक है। हैबिटेट लोअर ब्रह्मपुत्रा रिवर है। डिस्ट्रीब्यूशन देखिए दोस्तों, they are found in ponds of temples in north eastern India and Bangladesh. तो basically north eastern Indian states में और बांग्लादेश में टेम्पल से रिलेटेड जो पॉन्ड्स है ना दोस्तों, उधर ये दिखते हैं।
And its distribution range also includes the Brahmaputra river and its tributaries. तो ब्रह्मपुत्रा रिवर और ब्रह्मपुत्रा रिवर के ट्रिब्यूटरीज में भी आपको ब्लैक सॉफ्ट शेल टर्टल देखने को मिलेगा। कंजर्वेशन स्टेटस देखिए, आईयूसीएन रेड लिस्ट में क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, साइट्स का अपेंडिक्स 1 में है दोस्तों। Final species locust. Locusts are certain species of short horned grasshoppers that have a swarming phase. तो बेसिकली they are grasshoppers और इनका एक स्वार्मिंग फेस होता है। स्वार्मिंग मतलब क्या होता है दोस्तों? It is the collective behaviour in which locust aggregate together just like flocks of birds. अब देखिए दोस्तों, लोकस्ट अटैक के बारे में आपने सुना होगा, ऐसे आपको पता होनी चाहिए locust attack is one of the disasters which is covered in the disaster management act. हमारा जो डिसास्टर मैनेजमेंट एक्ट में अलग-अलग डिसास्टर्स लिस्ट आउट किया है ना, उसमें लोकस्ट अटैक भी है, ध्यान दीजिएगा। नाउ स्वार्मिंग मतलब क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। देखिए जो लोकस्ट है ना, इनके पॉपुलेशन बहुत होता है और ये कलेक्टिवली आता है, बहुत सारे एक साथ आता है और देखने में ऐसा लगेगा कि फ्लॉक्स ऑफ बर्ड्स है। तो ये जो बिहेवियर है ना, मतलब एक साथ आने का जो बिहेवियर, इसे स्वार्मिंग आप बोल सकते हो। Now these insects are usually solitary, but under certain circumstances they become more abundant and change their behavior and habits and becoming grouped. Basically ये जो insects है दोस्तों, ये solitary, एक अकेला रहना चाहते हैं, पर कुछ circumstances में इनके population बहुत ज़्यादा हो जाता है और इनके जो behavior है, habits है, वो सब change हो जाता है। और लोकस्ट अटैक भी होता है, यह बात आपको पता है, वेस्टर्न स्टेट्स में तो काफ़ी बार हुआ है लोकस्ट अटैक। कंजर्वेशन स्टेटस कुछ नहीं है दोस्तों, आईयूसीएन रेड लिस्ट में लीस्ट कंसर्न है, मतलब इनके पॉपुलेशन इंक्रीज हो रहा है, डिक्रीज तो नहीं हो रहा है। वैसे लोकस्ट से हमें कोई फायदा तो नहीं है, हमें नुकसान होता है। ये जब अटैक करते हैं हमारे एग्रीकल्चर प्रोडक्शन इंपैक्ट होता है और काफ़ी सारे एग्रीकल्चर क्रॉप्स को ये खा लेते हैं, ख़राब कर देते हैं, है कि नहीं। नाउ न्यूज़ में क्यों आया था, काफ़ी महीने पहले लोकस्ट अटैक हुआ था इंटरनेशनल बॉर्डर इन गुजरात में, आपको पता ही हो। तो दोस्तों that's end of it. I hope आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। लेक्चर की PDF एज यूजुअल आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, जिसका लिंक नीचे प्रोवाइडेड है। और एक पार्ट में ये सीरीज में खत्म करूंगा, तो पार्ट 4 के लिए वेट कीजिए। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.